बही जब दुनिया बनाने वाला भी वही है और दुनिया बनने वाला भी वही है और तो कोई मेटेरियल उसके पास था नहीं, और तो कोई वस्तो थी नहीं उसके पास संसार को किस चीज से बनाया, खुद ही संसार बना इसलिए सरवत्र जो कहा जाता है परमात्मा है सरवत्र परमात्मा नहीं सरवत्र परमात्मा ही है नदियां विर्क्ष परवत पसू पक्षी कीडे मकोडे सब कुछ वही तो बना है हमारी दृष्टी जहां भी जा रही है सब जगह परमात्मा ही है साहथ इसलिए भगवान राम आनुज कहते हैं कोई भी वस्तु का पहला अर्थ जो होता है वो परमात्मा होता है अब घड़ी कोई हांत में ले और पूछे कि भई घड़ी का मतलब क्या है तो घड़ी का पहला जो मतलब है वो परमात्मा ही बाद में आप कोई भी अर्थ उसका लो क्योंकि संसार में जो भी वस्तु है सब परमात्मा ही है